नमस्कार दोस्तों, welcome to study with neelam. तो हाल ही में पद्म पुरस्कारों की घोषणा की गई है। चलिए तो जान लेते हैं किन किन महत्वपूर्ण व्यक्तित्व को मिला है पद्म पुरस्कार, जो इम्पॉर्टेंट हैं और जिन्हें हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे लिए याद करना ज़रूरी है। चलिए तो देख लेते हैं। केंद्र सरकार के द्वारा कुल कितने पद्म अवार्ड वर्ष 2022 में देने की घोषणा की गई है? तो यहाँ हमारा राइट आंसर होगा टोटल पद्म पुरस्कार दिए जाएंगे 2022 में 128। ओके, कितने दिए जाएंगे? 128। देखिए, भारत का सर्वोच्च जो सम्मान होता है वो क्या होता है? भारत रत्न। इस वर्ष भारत रत्न किसी को नहीं दिया गया। ओके, भारत रत्न किसी को नहीं दिया गया। उसके बाद स्थान आता है पद्म विभूषण, फिर आता है पद्म भूषण और अंतिम में आता है पद्मश्री। ओके, तो इस वर्ष 2022 में पद्म पुरस्कार दिए गए, भारत रत्न नहीं दिया गया। टोटल कितने दिए गए? 128। इसमें से 4 पद्म विभूषण दिए गए हैं, 17 पद्म भूषण दिए गए हैं और 107 पद्मश्री दिए गए हैं। तो हम यहाँ पर इन सभी नामों पर चर्चा करेंगे, इन सभी को डिटेल में पढ़ेंगे और जो 107 हैं इसमें कुछ इंपॉर्टेंट देख लेंगे और समय-समय पर जो डेली करंट अफेयर होगा उसमें हम इम्पॉर्टेंट पर्सनालिटी को शामिल करते जाएंगे, क्योंकि 107 याद करना हमारे एग्जाम के लिए ज़रूरी भी नहीं है और टाइम वेस्टिंग होगा, लेकिन जो ज़्यादा चर्चा में रहे हैं उन्हें हम देख लेंगे। ओके, केंद्र सरकार ने वर्ष 2022 में कितने लोगों को पद्म विभूषण अवार्ड दिए जाने की घोषणा की है? तो राइट आंसर होगा हमारा यहाँ पर ए, 4 लोगों को। कौन है वो 4 लोग? तो जनरल बिपिन रावत हैं, कल्याण सिंह हैं, आभा आत्रे हैं, सॉरी प्रभा आत्रे हैं और ये हैं आपके खेमका, राधेश्याम खेमका। तो इन 4 व्यक्तित्व को दिया जाएगा 2022 में पद्म विभूषण, दूसरा सर्वोच्च सम्मान। तो इन्हें हम एक एक करके पढ़ते हैं डिटेल में। पहले हैं जनरल बिपिन रावत और आप जानते हैं ये देश के पहले सीडीएस भी हैं, है ना। इनका एक हवाई दुर्घटना में 8 दिसंबर 2021 को क्या हो गया था, निधन हो गया था और इन्हें दिया गया है पद्म विभूषण अवार्ड 2021। ठीक है, 21 के होते हैं, 22 में इन्हें सम्मानित किया जाता है। क्लियर? तो याद रखेंगे जनरल बिपिन रावत। कहाँ से हैं जनरल बिपिन रावत? तो ये उत्तराखंड से हैं। कहाँ से हैं? उत्तराखंड से हैं। और इनकी जो होती है बटालियन, किस बटालियन से थे ये? तो ये गोरखा बटालियन से थे। और आप लोगों ने जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अगर गणतंत्र दिवस परेड के दौरान देखा होगा तो उन्होंने जो टोपी पहनी थी अपने सर पर, वो उत्तराखंड की पारंपरिक टोपी है। ओके, और वो किसे श्रद्धांजलि देने के लिए? जनरल बिपिन रावत को श्रद्धांजलि देने के लिए उन्होंने इस बार कोई पगड़ी या साफा नहीं बांधा था, वही टोपी धारण की थी। ओके, तो याद रखिएगा।
दूसरी पर्सनालिटी हैं कल्याण सिंह, इन्हें दिया गया है पद्म विभूषण अवार्ड 2022। 21 अगस्त 2021 को इनका निधन हो गया। उत्तर प्रदेश के ये दो बार मुख्यमंत्री रहे हैं, उन्नीस सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ सत्तानवे से उन्नीस सौ निन्यानवे। 2015 में हिमाचल प्रदेश के गवर्नर रहे हैं और 2014 और से 2019 तक राजस्थान के भी गवर्नर रहे हैं। तो ये भी आप याद रखेंगे, कल्याण सिंह क्या मिला है? पद्म विभूषण। जनरल बिपिन रावत पद्म विभूषण, कल्याण सिंह पद्म विभूषण। तीसरी पर्सनालिटी है डॉक्टर प्रभा आत्रे, इन्हें भी दिया गया है पद्म विभूषण। किराना घराने की प्रसिद्ध शास्त्रीय गायिका हैं कौन? प्रभा आत्रे। संगीत की अलग-अलग विधाओं ख्याल, ठुमरी आदि में इन्हें महारत हासिल है। स्वर रागनी, ये दोनों आपको याद रखना है, स्वर रागनी और स्वर रंजनी। स्वर रागनी, स्वर रंजनी नामक दो पुस्तकें प्रभा आत्रे के द्वारा लिखी गई हैं और इन्हें भी मिला है पद्म विभूषण। कहाँ से हैं ये? तो ये महाराष्ट्र से हैं। कहाँ से हैं? महाराष्ट्र से। तो जनरल बिपिन रावत उत्तराखंड, कल्याण सिंह उत्तर प्रदेश और प्रभा आत्रे महाराष्ट्र। ठीक है, जनरल बिपिन रावत लोक सेवा हमारे सीडीएस थे पहले, इन्हें पद्म विभूषण मिला। कल्याण सिंह उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री हैं, इन्हें पद्म विभूषण मिला। और प्रभा आत्रे ये शास्त्रीय गायिका हैं, इन्हें पद्म विभूषण मिला। इनकी दो रचनाएं आपको याद रखनी है, स्वर रागनी और स्वर रंजनी, पूछी जा सकती हैं। तीसरे व्यक्तित्व हैं राधेश्याम खेमका। राधेश्याम खेमका चौथे हैं। 3 अप्रैल 2021 को राधेश्याम खेमका का निधन हो गया। गीता प्रेस गोरखपुर के अध्यक्ष रहे। गीता प्रेस जो है इससे ये लंबे समय तक जुड़े रहे और इसके अध्यक्ष रहे थे। कल्याण पत्रिका के कई दशकों तक संपादक भी रहे। कल्याण पत्रिका जो थी उसके भी कई दशकों तक संपादक रहे राधेश्याम खेमका और गीता प्रेस के भी अध्यक्ष थे जो गोरखपुर में स्थित है। बिहार के मुंगेर के रहने वाले हैं, लेकिन अधिकतर वक्त ये बनारस में बिताया है इन्होंने। कहाँ से हैं? बिहार से हैं राधेश्याम खेमका और अधिकतर वक्त बनारस में बिताया है। क्यों दिया गया? गीता प्रेस गोरखपुर के लिए बहुत महत्वपूर्ण कार्य किए इन्होंने साहित्य के क्षेत्र में और कल्याण पत्रिका के भी संपादक रहे। तो इन्हें इनका ये तो याद रखना है आपको कि इन्हें पद्म विभूषण पुरस्कार मिला। इसके साथ ही ये गीता प्रेस गोरखपुर के अध्यक्ष रहे और कल्याण पत्रिका के संपादक भी रहे हैं। तो चारों पर्सनालिटीज आपको याद हो गई होंगी। पहले थे जनरल सीडीएस बिपिन रावत, दूसरे थे आपके कल्याण सिंह, तीसरे थी आपकी प्रभा आत्रे और चौथे हैं आपके राधेश्याम खेमका। ओके, इन चारों को क्या मिला है? पद्म विभूषण पुरस्कार।
केंद्र सरकार ने कितने पद्म भूषण अवार्ड 2022 में देने की घोषणा की? राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा ए, सत्रह व्यक्तित्व को दिया जाएगा पद्म भूषण अवार्ड। तो यहाँ पर एक नज़र में हम उनको देख लेंगे कि उन्हें किस क्षेत्र में दिया गया, किस राज्य से हैं वो, ठीक है, ताकि आपको मोटा मोटा याद रह जाए और हो जाएगा याद पढ़ते पढ़ते। इस लेक्चर को आप दो बार देख लीजिएगा, आपको पद्म अवार्ड फिर देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। गुलाम नबी आज़ाद ये कांग्रेस के वरिष्ठ नेता हैं, बहुत ज़्यादा विवाद हुआ कांग्रेस पार्टी के बड़े बड़े लोगों के इनके ऊपर कमेंट आए कि इन्हें नहीं लेना चाहिए था, तो कहाँ से मिला? पब्लिक अफेयर्स से। किस राज्य से? जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री हैं। आपसे एग्जाम में ये भी पूछा जा सकता है कि गुलाम नबी आज़ाद निम्न में से किस राज्य के मुख्यमंत्री रहे हैं, तो जम्मू कश्मीर के रहे हैं। क्या मिला इन्हें? पद्म भूषण। फिर है विक्टर बनर्जी, ये कला के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं। विभिन्न प्रकार की जो फिल्में हैं आपकी बंगला, असमिया, हिंदी और कई यूरोपीय जो भाषाएं हैं उसमें भी इन्होंने फिल्में की हैं। न्यूयॉर्क में भी फिल्में की हैं। कहाँ से हैं? पश्चिम बंगाल से हैं। फिर है गुरमीत बाबा, इन्हें मरणोपरांत मिला है। ये महिला हैं, कला क्षेत्र से संबंधित है। किस राज्य से? पंजाब से। पंजाब की प्रसिद्ध लोक गायिका हैं। कौन? गुरमीत बाबा। क्या है? पंजाब की प्रसिद्ध लोक गायिका हैं। चौथे नंबर पर आते हैं और बहुत ज़्यादा विवाद हुआ इनको लेकर, बुद्धदेव भट्टाचार्य। ठीक है, ये कम्युनिस्ट पार्टी के नेता हैं और ये 11 सालों तक कहाँ के मुख्यमंत्री रहे? पश्चिम बंगाल के। वेस्ट बंगाल के ग्यारह सालों तक क्या रहे थे? मुख्यमंत्री रहे हैं। ठीक है, इन्हें पब्लिक अफेयर्स के लिए दिया गया था, पश्चिम बंगाल से आते हैं, लेकिन इनके परिवार को इन्फॉर्म किया जाता है पहले किसी भी व्यक्ति को अगर ये पुरस्कार दिए जाते हैं उनकी फैमिली को उन्हें, क्योंकि ये तो अब बहुत ज़्यादा बूढ़े हो गए हैं, तो इनकी जो फैमिली है उन्होंने पहले मना नहीं किया, लेकिन अवार्ड मिलने के बाद मना कर दिया कि ये अवार्ड एक्सेप्ट नहीं करेंगे। ओके, तो ये भी ज़्यादा चर्चा में रहे हैं, तो याद रखिएगा बुद्धदेव भट्टाचार्य पूछा जा सकता है किस राज्य के मुख्यमंत्री रहे हैं लंबे समय तक, ग्यारह वर्षों तक, तो पश्चिम बंगाल 2000 से 2011 तक रहे थे। नटराजन चंद्रशेखरन ट्रेड और इंडस्ट्रीज के क्षेत्र में मिला है, महाराष्ट्र के हैं और टाटा समूह के चेयरपर्सन हैं। कौन? नटराजन चंद्रशेखरन। कृष्णा एल्ला और Suchitra Ella trade and industries कहाँ पर हैं? ये तेलंगाना। ठीक है, कहाँ से हैं? कृष्णा एल्ला और सुचित्रा एल्ला, ये दोनों दंपत्ति हैं, हस्बैंड वाइफ हैं, आप इन्हें बिल्कुल नहीं बोलेंगे। जो भारत बायोटेक आपने नाम सुना होगा कोविड नाइन्टीन के दौरान, जिन्होंने कोवैक्सीन बन, कोविशील्ड बनाई थी। ठीक है, क्या बनाई थी? कोविशील्ड भारत बायोटेक के द्वारा। तो उसके, उस कंपनी के ये क्या हैं? संस्थापक हैं। कौन कौन? कृष्णा एल्ला और सुचित्रा एल्ला, दोनों हस्बैंड वाइफ हैं। किस राज्य से हैं? तेलंगाना से। तो इन्हें भी दिया गया है ये पद्म भूषण अवार्ड हस्बैंड वाइफ को। यहाँ पर दो जोड़ी हैं हस्बैंड वाइफ की, जिन्हें संयुक्त रूप से, मतलब दोनों हस्बैंड वाइफ को पद्म भूषण मिला है।
फिर है मधुर जाफरी, कौन है? मधुर जाफरी, पाक कला है ना, ये न्यूयॉर्क में रहती हैं, यूएसए में रहती हैं, मतलब न्यूयॉर्क यूएसए। ये एनआरआई हैं जिन्हें दिया गया है पद्म भूषण पाक कला में, ठीक है, खाना बनाने की कला में इनकी कई बुक फेमस हो चुकी हैं, इन्हें दिया गया है क्या? आपका पद्म भूषण, याद रखिएगा। पूछा जा सकता है मधु जाफरी का संबंध किस क्षेत्र से है, तो पाक कला से है, ये यूएसए में रहती हैं, भारतीय मूल की हैं, इन्हें भी दिया गया। Devendra Jhajharia again most important question है, यहाँ से आपका बनेगा, ठीक है। ये पैरा एथलेटिक्स हैं, खेल से हैं, कहाँ से हैं? राजस्थान से हैं, देवेंद्र झाझरिया। राशिद खान, ओके, जो आपकी जब भी मेट मूवी है उसमें गाना था आओगे कब तुम साजना, ये वाला, और बहुत सारी फिल्में हैं, बहुत अच्छा संगीत दिया इन्होंने राशिद खान ने, तो इन्हें मिला है कला के क्षेत्र में क्या? पद्म भूषण अवार्ड। किस राज्य से हैं राशिद खान? तो उत्तर प्रदेश से हैं। फिर आते हैं राजीव महर्षि, बहुत नाम सुना होगा आपने, ठीक है। राजीव महर्षि को सिविल सर्विस के क्षेत्र में कहाँ से आते हैं राजीव महर्षि? तो ये आते हैं आपके राजस्थान से, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं सत्या नडेला, आप लोग जानते हैं माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ, ट्रेड एंड इंडस्ट्रीज में मिला। इन पर भी बहुत ज़्यादा विरोध हो रहा है कि इन्होंने भारत के लिए क्या किया है, सत्या नडेला और सुंदर पिचाई ने। ये भारतीय मूल के हैं इसलिए इतनी बड़ी-बड़ी कंपनियों पर पहुंचे हैं, लेकिन भारत के लिए इन्होंने क्या किया? क्योंकि कोई भी अवार्ड, कोई भी सम्मान जो दिया जाता है, भारत रत्न, पद्म भूषण, पद्म विभूषण, पद्मश्री, तो जो भारत के लिए कुछ करते हैं अपने जीवन में, ठीक है, जो उपलब्धियां होती हैं उसके लिए दिया जाता है। तो इन दोनों का भी बहुत ज़्यादा विरोध हो रहा है। खैर इन्हें मिला है। सत्य नडेला माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ हैं और सुंदर पिचाई जो गूगल की कंपनी है अल्फाबेट उसके सीईओ हैं, और दोनों ही यूएसए से। तो यूएसए के तीन व्यक्ति आप याद रखेंगे, एक जो पाक कला में है माधुरी जाफरी को, और दो हैं सत्य नडेला और सुंदर पिचाई। क्लियर। फिर है साइरस पूनावाला। साइरस पूनावाला का नाम आपको नहीं भूलना है, आपने नाम सुना होगा सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया, ठीक है, जिन्होंने कोवैक्सीन बनाई थी, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के हैं ये संस्थापक सदस्य। कौन? Cyrus Poonawalla. Serum Institute of India कहाँ पर है? पुणे में है, जिन्होंने कोवैक्सीन बनाई थी, तो इन्हें ये महाराष्ट्र से हैं, इन्हें भी मिला है पद्म भूषण अवार्ड। फिर है संजय राजाराम, इन्हें मरणोपरांत मिला है साइंस एंड इंजीनियरिंग की फील्ड में, ये मैक्सिको में है, ठीक है, कहाँ है? मैक्सिको के थे और मरणोपरांत इन्हें दिया गया है, ठीक है। चार जो व्यक्ति हैं एनआरआई हैं इस लिस्ट में। फिर है Pratibha Ray, literature and education के क्षेत्र में दिया गया, उड़ीसा भाषा की ये लेखिका हैं, ओके, कौन? प्रतिभा रे, इन्हें भी दिया Padma Bhushan. Swami Sachchidanand literature and education की फील्ड में गुजरात के हैं स्वामी सच्चिदानंद। फिर है Vashishtha Tripathi literature and education Uttar Pradesh से। तो ये भी आप याद रखेंगे, लिटरेचर एंड एजुकेशन में तीन लोगों को मिला है, इन तीनों लोगों को साथ रखकर पूछा जा सकता है और एक डाल दिए जाएंगे यहाँ पर पद्मश्री के व्यक्ति। पूछा जाएगा आपसे कि किसको इसमें पद्म भूषण नहीं मिला है, ठीक है। तो लिटरेचर और एजुकेशन में प्रतिभा रे, स्वामी सच्चिदानंद और वशिष्ठ त्रिपाठी को आप याद रखिएगा।
नेक्स्ट है, केंद्र सरकार ने कितने पद्मश्री अवार्ड 2022 में देने की घोषणा की? तो बहुत बड़ी संख्या है, राइट आंसर होगा डी 107, 107 लोगों को दिया जाएगा। 107 लोग हमें याद नहीं रखना है, हालांकि आपको आगे लिस्ट पूरी मिल जाएगी, आप इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा Studywithneelam चैनल पर जाकर। यहाँ हम सिर्फ इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज़ पर डिस्कस करेंगे जिनसे हमारे एग्जाम में क्वेश्चन बनने के चांसेस होंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं नीरज चोपड़ा, ठीक है, जो टोक्यो ओलंपिक था उसमें इन्होंने भाला फेंक में क्या जीता था, व्यक्तिगत श्रेणी में स्वर्ण पदक जीता था, ठीक है। और 87 पॉइंट समथिंग इन्होंने मीटर में क्या करा था, 85 है ना, 87.85 मीटर इन्होंने भाला फेंका था। और इनके भाला फेंकने के अवसर पर ही 7 अगस्त को क्या मनाया जाने लगा, भाला फेंक दिवस मनाया जाने लगा प्रतिवर्ष। कब? 7 अगस्त को। तो नीरज चोपड़ा को आप बिल्कुल नहीं भूलेंगे। पैरा एथलेटिक्स सुमित अंतिल, इन्होंने भी पदक जीता था। Para athletics Pramod Bhagat, most important personality, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन डेफिनेटली आएगा कि इन्हें कौन सा पद्म पुरस्कार दिया गया, पद्मश्री। वंदना कटारिया हॉकी की खिलाड़ी हैं और हॉकी में हैट्रिक लगाने वाली दक्षिण अफ्रीका के विरुद्ध पहली महिला खिलाड़ी हैं, हॉकी में हैट्रिक लगाने वाली। ओके, हैट्रिक गोल किए थे इन्होंने। कौन है? वंदना कटारिया हैं। Avani Lekhara again most important personality हैं, ठीक है, इन्होंने भी पदक जीता था। सोनू निगम ये सिंगर हैं और एग्जाम में सोनू सूद आपको दे सकते हैं, लेकिन आपको याद रखना है सोनू निगम, इन्हें भी क्या मिला है, पद्मश्री अवार्ड मिला है। तो ये तो इम्पॉर्टेंट है 107 में से। ओके, और हम डेली करंट अफेयर्स जो देखेंगे तो उसमें एक एक दो दो वो पर्सनालिटीज इंक्लूड करेंगे जो आपके एग्जाम में आ सकती हैं, बाकी आपको इन्हें याद रखना ही रखना है। यहाँ आप लिस्ट देख सकते हैं पूरी 107 लोगों की, ये आपको पीडीएफ में मिल जाएगी। और अगर आप मध्य प्रदेश के स्टूडेंट हैं तो मध्य प्रदेश के जो 5 व्यक्तियों को पद्मश्री अवार्ड मिला है तो उन पद्मश्री की लिस्ट आपके टेलीग्राम चैनल में पहले ही आप लोगों के साथ शेयर की जा चुकी है। ओके फ्रेंड्स, तो ये थे हमारे पद्म पुरस्कार की स्पेशल वीडियो। आई होप आपको लेक्चर पसंद आया होगा। लेक्चर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप Studywithneelam चैनल पर पहली बार आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आप हमें सभी डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कीजिए। कई बार यूट्यूब से नोटिफिकेशन आपको नहीं मिल पाता है, लेकिन टेलीग्राम पर आपको हमारे सभी लेक्चर की इन्फॉर्मेशन भी मिलेगी, नोटिफिकेशन भी मिलेगा और कोई भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन होती है या वीडियो रिलेटेड कोई भी डिस्कशन होता है तो वो टेलीग्राम चैनल पर आपको मिल जाएगा। Okay friends, thanks for watching and take care.